आपके लिए हम ऐसा वीडियो लेकर आए हैं जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है, जिसमें हम ये देखेंगे कि Bootstrap क्या होता है, किस तरीके से हम Bootstrap इंस्टॉल करते हैं और किस तरीके से यूज करते हैं, कौन-कौन सा वे है यूज करने का और किस तरीके से हम Bootstrap यूज करके अपने एप्लीकेशन को स्टाइलिश और मॉडर्न बना सकते हैं, राइट। तो दोस्तों इससे पहले कि मैं इस वीडियो tutorial को स्टार्ट करूं, तो दोस्तों चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो tutorial को। दोस्तों सबसे पहले तो हम ये बताएंगे कि Bootstrap एक ओपन सोर्स रिपोजिटरी है, राइट, जो कि हमें एक पॉपुलर फ्रेमवर्क देता है जिसमें हम सीएसएस को यूज करके अपने एप्लीकेशन को स्टाइलिश और मॉडर्न बना सकते हैं, जिसमें अपने आप HTML, CSS, JavaScript का लाइब्रेरी इनबिल्ट होता है। हमें थर्ड पार्टी का कोई भी चीज़ यूज करने की जरूरत नहीं होती है, राइट। मीन्स कि since Bootstrap itself a module that encapsulates all the Bootstrap functionalities, so there is no need to use any other third party library into our Angular application, right. जैसे दोस्तों कि हम अगर Bootstrap अपने Angular में यूज करते हैं तो हमें कोई भी थर्ड पार्टी लाइब्रेरीज की यूज करने की कोई जरूरत नहीं होती है, हमें किसी भी jQuery पर भी डिपेंडेंसी नहीं होता है, राइट। बस ब, बस हमें क्या होना चाहिए कि कौन किस चीज़ पर डिपेंडेंसी होता है कि एंगुलर जो है आपका फोर और उससे अपर वर्जन का होना चाहिए, राइट। उसके बाद Bootstrap का फोर प्लस होना चाहिए, बूट फोर पॉइंट जीरो जीरो होना चाहिए या फिर इससे अपर होना चाहिए, जिसके हम Bootstrap के सीएसएस को केवल यूज करते हैं। Bootstrap JS और bootstrap dot min dot J S are not required. Bootstrap भी हम यूज करेंगे तो उसका केवल सीएसएस को यूज करेंगे, राइट। उससे ही हमारा एंगुलर के अंदर पूरा फंक्शनैलिटी यूज हो जाएगा, हम अपने एप्लीकेशन को स्टाइलिश बना सकते हैं। और उसका प्रैक्टिकल करके हम इस वीडियो tutorial में देखेंगे भी, तो जिससे आपका कंसेप्ट बिल्कुल क्लियर हो जाएगा और आप भी अपना एप्लीकेशन स्टाइलिश बना सकते हैं, राइट। तो दोस्तों इसके बाद हम बात करेंगे कौन कौन सा ब्राउजर सपोर्ट करता है हमारा Bootstrap, राइट। तो दोस्तों जितने भी लेटेस्ट ब्राउजर हैं सारे लेटेस्ट ब्राउजर सपोर्ट करता है Bootstrap को। जैसे क्रोम का लेटेस्ट है, फायरफॉक्स हुआ, एज हुआ, आई हुआ, जितने भी लेटेस्ट है एंड्रॉयड में भी, सफारी में, सारे में सपोर्ट करता है Bootstrap. इसलिए बहुत अच्छी चीज़ है कि Bootstrap हम यूज करते हैं तो हमारे सारे ब्राउजर पर हमारा एप्लीकेशन प्रॉपर वर्क करेगा और स्टाइलिश दिखेगा, राइट। तो दोस्तों आगे हम ये देखेंगे कि हम किस तरीके से इंस्टॉल कर सकते हैं और कौन-कौन सा वे है जिसे हम इजीली यूज कर सकते हैं, राइट। तो दोस्तों हम ये देख, देखेंगे कि दो वे होता है एंगुलर एप्लीकेशन यूज करने के लिए। एक तो ये वे है कि आप Bootstrap के जो साइट है ऑफिशियल वेबसाइट उस पर जाइए और mean bootstrap dot min dot C S S को डाउनलोड कीजिए और अपने एंगुलर एप्लीकेशन में ऐप फोल्डर के अंदर, दोस्तों आप नोटिस कीजिए, ऐप फोल्डर के अंदर उसको रखेंगे और उसका जो पाथ होगा उसको एंगुलर डैश CLI अगर पुराना आपका एप्लीकेशन है एंगुलर 7 से पहले का, तो इसलिए मैंने यहाँ पर CLI लिख दिया है। अगर आप एंगुलर 7 में यूज करेंगे तो एंगुलर डॉट जेसन जो फाइल होता है, यहाँ पर CLI नहीं होता, उस फाइल के अंदर इसका पाथ रजिस्टर कर देंगे। उसको मैं दिखाता हूँ आगे किस तरीके से हम करते हैं। जैसे मान लीजिए दोस्तों यहाँ पर Bootstrap को आप यहाँ पर फाइल को कॉपी कर देंगे, उसके बाद इस फाइल के अंदर अगर आप एंगुलर 7 यूज कर रहे हैं तो यहाँ पर आपको एंगुलर डॉट जेसन का फाइल मिलेगा और यहाँ पर यहाँ पर जाएंगे इस फाइल के अंदर स्टाइल के अंदर जो स्टाइल एरे है उसके अंदर bootstrap dot min dot J S file dot C S S file को यूज कर लेंगे, राइट। तो दोस्तों ये भी मैं बताऊंगा आगे। उसके बाद हम देखेंगे दूसरा स्टेप जो होता है दोस्तों कि हम इसको इंस्टॉल करेंगे कमांड लाइन के थ्रू, राइट। तो आप अगर वी एस कोड में आप कोडिंग कर रहे हैं किसी एप्लीकेशन एंगुलर एप्लीकेशन के, तो आप उसके टर्मिनल में जाएंगे, व्यू में जाएंगे, उसके अंदर टर्मिनल होता है, टर्मिनल ओपन करेंगे तो आपका कमांड ओपन होगा, उसमें लिखेंगे npm install bootstrap dash dash save. तो ये कमांड जैसे ही टाइप करके टर्मिनल में इंटर हिट करेंगे तो आपके एप्लीकेशन में थोड़ा सा टाइम लगता है और आपके एप्लीकेशन में Bootstrap इंस्टॉल हो जाएगा, राइट। उसके बाद मैं आपको दिखाऊंगा कि ng modules जो फोल्डर होता है उसके अंदर Bootstrap का फोल्डर बन जाएगा, उसके अंदर डिस्ट होगा, डिस्ट के अंदर जो Bootstrap का जो पाथ बनेगा जो min dot C S S का, उस पाथ को हम लाएंगे और हम रजिस्टर कर लेंगे स्टाइल के अंदर, राइट। तो उसके बाद हम अपने एप्लीकेशन में इजीली यूज कर सकते हैं और इसका आप पैकेज और जेसन फाइल में भी जाकर देख सकते हैं कि आपका एप्लीकेशन में इंस्टॉल हो चुका रहेगा, राइट। तो दोस्तों चलिए चलते हैं प्रोजेक्ट की तरफ और इसका प्रैक्टिकल करके देखते हैं कि हम किस तरीके से इंस्टॉल करते हैं और किस तरीके से यूज करते हैं, किस तरीके से हम अपने किसी भी कंट्रोल पर Bootstrap का CSS इजीली अप्लाई कर सकते हैं, राइट। तो दोस्तों चलिए चलते हैं प्रोजेक्ट की तरफ। तो दोस्तों ये है प्रोजेक्ट जहां पर हम एग्जांपल करेंगे, प्रैक्टिकल करेंगे कि Bootstrap कैसे इंस्टॉल करते हैं और कैसे यूज करते हैं। दोस्तों या तो आप Bootstrap का ऑफिशियल वेबसाइट से जाकर bootstrap dot min dot C S S file को डाउनलोड करके इस ऐप फोल्डर के अंदर कॉपी कर सकते हैं और उसका पाथ जो है आप यहाँ पर एंगुलर जो है एंगुलर डॉट जेसन फाइल के अंदर यहाँ पर इसमें स्टाइल मिलेगा आपको, उस स्टाइल के अंदर यहाँ पर रख सकते हैं पाथ, राइट। तो इस तरीके से भी यूज कर सकते हैं। हम आपको सिखाएंगे इंस्टॉल करके कैसे यूज करते हैं, राइट। तो उसके लिए कमांड होता है दोस्तों कि यहाँ पर आप लिखेंगे npm और ये जो टर्मिनल है दोस्तों आपको आइडिया होगा कि टर्मिनल कहाँ से आता है। व्यू के अंदर जाएंगे और यहाँ पर इंटीग्रेटेड टर्मिनल को ओपन कर लेंगे तो ये ओपन हो जाएगा टर्मिनल और यहाँ पर लिखेंगे npm install install bootstrap डैश डैश सेव और इंटर हिट करेंगे। थोड़ा सा टाइम लगता है दोस्तों। उसके बाद इस एप्लीकेशन के अंदर Bootstrap इंस्टॉल हो जाएगा। उसके बाद मैं आपको दिखाऊंगा कि कहाँ पर हम चेक कर सकते हैं कौन सा वर्जन इंस्टॉल हुआ है और इसका फोल्डर कहाँ पर बनता है, राइट। उसके बाद हम देखेंगे इस एप्लीकेशन के अंदर कि किस तरीके से यूज करते हैं इसको, राइट। तो थोड़ा सा वेट करेंगे, इंस्टॉल हो रहा है अभी। तो दोस्तों ये इंस्टॉल हो चुका है। आप यहाँ पर देख सकते हैं कि Bootstrap 4.1.3 इंस्टॉल हो चुका है। इसको आप यहाँ पर भी देख सकते हैं। यहाँ पर जाएंगे आप पैकेज डॉट जेसन फाइल में, नीचे है यहाँ पर, और यहाँ पर भी देख सकते हैं कि आपका जो Bootstrap 4.1.3 है, राइट। तो फिर इसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ कि इसका फोल्डर कहाँ पर बनता है, राइट, जिसका हम पाथ देंगे, राइट। तो यहाँ पर नोड मॉड्यूल्स के अंदर जाएंगे। दोस्तों ये नोटिस करिए ये किस किस फोल्डर में जा रहे हैं, इसी का पाथ हमें देना होगा एंगुलर डॉट जेसन फाइल में, राइट। तो नोड मॉड्यूल्स के अंदर जाएंगे हम, इसमें हम बी फोल्डर में जाएंगे जिसमें Bootstrap होगा, Bootstrap फोल्डर में आया यहाँ पर, ठीक है। इसके अंदर हम जाएंगे डिस्ट और इसके अंदर सीएसएस, सीएसएस के अंदर देखिए इतने सारे सीएसएस ऐड हो चुके हैं। Bootstrap grid, grid dot CSS, सारे सीएसएस जो है Bootstrap के यहाँ पर आ गया है। हमें यूज करना है bootstrap dot min dot CSS file को, राइट। तो इसका हम पाथ कहाँ पर देंगे, जैसा कि मैंने बताया एंगुलर डॉट जेसन फाइल के अंदर, राइट। इसको बंद करेंगे और एंगुलर डॉट जेसन फाइल के अंदर जाएंगे यहाँ पर। इसमें दोस्तों एक चीज और बताऊं कि मैं अगर आप के सिस्टम में एंगुलर 7 इंस्टॉल नहीं है, पुराने वर्जन पे काम कर रहे हैं, तो आपको यहाँ पर angular dot C L I, angular C L I dot JSON file मिलेगा, उसमें आप ऐड करेंगे और यहाँ पर स्टाइल्स के अंदर ऐड करेंगे। इस एरे के अंदर यहाँ पर कॉमा लगाएंगे और यहाँ पर नीचे ऐड करेंगे हम डबल की टोच के अंदर, राइट, डॉट डबल डॉट लगाएंगे कि दो फोल्डर बाहर निकलना होगा यहाँ पर, राइट। तो उसके बाद इसमें हम क्या लिखेंगे, नोड मॉड्यूल्स, राइट, फिर स्लैश बैक स्लैश, उसके बाद किस में जाना था, Bootstrap, इसके बाद डिस्ट, इसके बाद हम सीएसएस, उसके बाद bootstrap dot min dot C S S, right. हमने पाथ दे दिया प्रॉपर, राइट। अब हम अपने एप्लीकेशन में Bootstrap के सीएसएस जो bootstrap dot min dot C S S है, इसको हम इजीली यूज कर, यूज कर सकते हैं किसी भी कंपोनेंट पर, राइट। इसके बाद दोस्तों हम क्या करेंगे कि जाएंगे एच टी एम एल पेज पर हम यूज करने के लिए ये किस तरीके से इसको यूज करते हैं, राइट। अब हम जाएंगे एच टी एम एल पेज पर और यहाँ पर सिंपल सबसे पहले क्या करते हैं दोस्तों, एक बटन लेते हैं, राइट। बटन हमने लिया और इस बटन में हमने लिख दिया चेक Bootstrap, बस हम देखने के लिए कि किस तरीके से इफेक्ट होता है, राइट। तो दोस्तों क्या होगा कि सबसे पहले इसको हम रन करा कर देखते हैं कि सिंपल वे में विदाउट Bootstrap कैसा दिखता है बटन। उसके बाद इस पर अप्लाई करके देखेंगे तब आपको समझ में आएगा क्या इफेक्ट आ रहा है। यहाँ पर हमने लिखा N G serve, right, enter hit किया, थोड़ा टाइम लगता है एप्लीकेशन को एक्टिवेट करेगा, उसके बाद हम देखेंगे इसका इफेक्ट। तो दोस्तों ये कंपाइल हो चुका है, हम ब्राउजर में देखेंगे, ब्राउजर में जाएंगे यहाँ पर और यहाँ पर देखेंगे कि बटन आ चुका है, राइट। अभी इस पर हमने कोई Bootstrap का क्लास या सीएसएस कुछ भी अप्लाई नहीं किया है, नॉर्मल बटन है, राइट। तो दोस्तों इसके बाद चलिए हम इस पर क्लास अप्लाई करते हैं। आपको पता है कि Bootstrap हम क्लास अप्लाई करते हैं, तो बटन में जाएंगे, यहाँ पर हम लिखेंगे क्लास, राइट, और यहाँ पर लिखेंगे हम बी टी एन, राइट। दोस्तों इतना ही से अगर मैं इतना ही चेक करूं ब्राउजर में, इसको सेव करके सेव कर दिया मैंने, और इतना ही चेक करूं तो आपको दिखेगा इतना ही से थोड़ा सा इफेक्ट आएगा बटन में, राइट। देखिए यहाँ पर बटन का स्टाइल चेंज हो चुका है। अब इसमें और हम चेंज करेंगे, यहाँ पर लिखेंगे B T N dash primary, right, primary. उसके बाद हम ब्राउजर में देखेंगे, फिर देखिए थोड़ा सा फिर इफेक्ट चेंज होगा इसमें, देखिए कलर आ गया इस पर, मीन्स की Bootstrap का सीएसएस इस पर अप्लाई हो रहा है। इसको हम बड़ा करना हो तो यहाँ पर लिखेंगे हम B T N, B T N L G for large होता है। इसको सेव करके देखेंगे तो बटन बड़ा हो जाएगा, राइट। देखिए बटन बड़ा हो गया, राइट। तो दोस्तों इस तरीके से हम Bootstrap के सीएसएस को यूज करके हम इजीली अपने एप्लीकेशन का स्टाइलिश और मॉडर्न बना सकते हैं। आप देख सकते हैं कि यहाँ पर हमने कोई भी jQuery का फाइल या कुछ भी यूज नहीं कर रहे हैं, बस Bootstrap का mean dot C S S file हम यूज कर रहे हैं। यहाँ पर जो हमने angular dot C L I के अंदर हमने इसका रेफरेंस दिया। दोस्तों एक चीज़ और बता दूं कि अगर आपका ये पाथ में एरर आए तो आप डॉट को एक हटाकर या एक डॉट बढ़ाकर देख सकते हैं कि किस फोल्डर में आपका जनरेट होता है वो फोल्डर, राइट। तो उस तरीके से आप मैनेज कर सकते हैं कि आपका जो डायरेक्टरी बन रहा है इसका कहाँ पर बन रहा है, राइट। तो उसके बाद दोस्तों फिर क्या करेंगे, हम इस फाइल में जाएंगे और यहाँ पर हम इसका भी चाहते हैं कि टेक्स्ट का जो ये टेक्स्ट दिख रहा है ये, इसका भी हम कलर चेंज कर सकते हैं क्लास अप्लाई करके, राइट। यहाँ पर हमने लिख लिया मान लो दोस्तों क्लास, इसके बाद इसमें हमने लिख लिया टेक्स्ट डेंजर, राइट। तो ये इसका टेक्स्ट डेंजर कर देगा, मीन्स कि रेड कर देगा। इसको सेव करते हैं और ब्राउजर में देखते हैं। तो आप ब्राउजर में जैसे ही एक्टिवेट होगा सर्वर हमारा, ब्राउजर में दिखेगा, देखिए इसका कलर डेंजर कर दिया और ये, ये भी अप्लाई हो गया, राइट। तो दोस्तों इस तरीके से हम Bootstrap को इंस्टॉल करते हैं अपने एप्लीकेशन के अंदर यूज कर सकते हैं। दोस्तों बस हमने छोटा सा एग्जांपल देखा है किस तरीके से अप्लाई करते हैं।
उसी तरीके से आप Bootstrap के जितने भी सी एस एस हैं क्लास के थ्रू आप अपने किसी भी कंट्रोल पर अप्लाई करके अपने एप्लीकेशन को स्टाइलिश बना सकते हैं। दोस्तों I think आपको समझ में आ गया होगा। फिर भी aapke mind में कोई कंफ्यूजन हो दोस्तों तो हमारे कमेंट बॉक्स में जरूर शेयर कीजिए। अगर आपको अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, शेयर कीजिए।
अगर आप बिल्कुल ही कॉर्पोरेट लेवल का नॉलेज रखना चाहते हैं, आप चाहते हैं कि आप बहुत ही बड़े कॉर्पोरेट में काम करें बिल्कुल ही प्रॉपर तरीके से प्रोफेशनल की तरह और अच्छे से इंटरव्यू क्रैक कर सकें, अपने सैलरी को हाई दे सकें एक अच्छा सा, तो आप हमारा online class ज्वाइन कर सकते हैं, जिसमें हम आपको प्रोवाइड करते हैं बिल्कुल ही कॉर्पोरेट लेवल का ट्रेनिंग, जिसमें कि पूरा एंगुलर कवर कराया जाता है। एंगुलर 2 से लेकर 10 तक के सारे कंसेप्ट, पूरा का पूरा टाइप स्क्रिप्ट, क्योंकि आपको टाइप स्क्रिप्ट में कोडिंग करना होता है। पूरा R X J S library हम कवर कराते हैं अपने online class में, जो कि बहुत लोग नहीं पढ़ाते हैं, आप कहीं क्लास करने जाते हैं तो वो पूरा आपको कवर कराया जाएगा, क्योंकि R X J S library जो है एंगुलर का हार्ट माना जाता है। ये सारी चीज़ें जो चीज़ मैं बोल रहा हूँ आपको यूट्यूब पर आपको कॉर्पोरेट लेवल का नहीं मिलेगा, कोई नहीं डालता है। ये सारे पेड होते हैं और क्लास में बहुत ही कॉर्पोरेट लेवल का पढ़ाया जाता है। हमारा क्लास जो है इसी चीज़ के लिए फेमस है कि हम कॉर्पोरेट लेवल का ट्रेनिंग देते हैं। इसके अलावा हम आपको सिखाएंगे एंगुलर मटेरियल और Bootstrap भी कैसे यूज करते हैं एंगुलर में, ये सब कुछ आपको सिखाया जाता है। एपीआई इंटीग्रेशन सिखाया जाता है, एपीआई बनाना सिखाया जाता है, मतलब कि बैकएंड वाला पार्ट भी हम सिखाते हैं अपने क्लासेज में। उसके बाद Project Training दिया जाता है। Project Training में आपको ई कॉमर्स का एप्लीकेशन डेवलप करना सिखाया जाएगा, जो कि, अ, बहुत ही कॉर्पोरेट लेवल का होगा, बहुत ही ब्रॉड लेवल का होगा, जैसे कि आप फ्लिपकार्ट, अमेजोन यूज करते हैं, उस लेवल का एप्लीकेशन डेवलप करना आपको सिखाया जाएगा। तो आप हमारा online class ज्वाइन करके अपने सैलरी को एक अच्छा सा हाइक दे सकते हैं, इंटरव्यू क्रैक कर सकते हैं। देखिए, अगर आप कहीं से पढ़ते हैं, दो तरीके होती है कि अगर आप मान लीजिए कि आप किसी इंस्टीट्यूट में पढ़ने जाते हैं तो इंस्टीट्यूट में आपको कौन पढ़ाता है, एक तरीके से वो टीचर होगा, फैकल्टी होगा। और सच्चाई ये है कि टीचर या फैकल्टी कौन बनता है, जो सॉफ्टवेयर इंडस्ट्री में जॉब नहीं ले पाता है, जो खुद ही जॉब नहीं ले पाया तो आपको क्या ट्रेनिंग देगा? वो आपको केवल बुक वाला नॉलेज देकर आपको भेज देगा। लेकिन आप वही पढ़ के आप जब जाते हैं कंपनी में काम करने तो आप वहाँ पर काम नहीं कर पाते हैं, फिर आपको भागकर अच्छे से स्टडी करना पड़ता है, या फिर तो आपको आप काम नहीं कर पाएंगे, बोरियत फील करेंगे, या फिर आपको निकाल दिया जाएगा। और हमारा क्लास किस लिए फेमस है, क्योंकि हमारे यहाँ कोई टीचर नहीं है। हमारा जो टीम है, जो हम लोग हैं, किसी न किसी बड़े एमएनसी में काम करते हैं, तो हम लोग वही चीज़ अपने ट्रेनिंग में प्रोवाइड करते हैं जो डायरेक्टली कॉर्पोरेट में किया जाता है, काम किया जाता है, रियल चीज़ें हम आपको बताते हैं। इसलिए हमारा क्लास फेमस है। जो हमारे यहाँ से ट्रेनिंग ले लेता है उसको कहीं भी इंटरव्यू क्रैक करने में कोई भी प्रॉब्लम नहीं आता है, क्योंकि हम वही चीज़ बताते हैं जो डायरेक्ट इंटरव्यू में पूछा जाता है। सामने वाले को लगता है कि आपके पास प्रॉपर नॉलेज है, एक दो साल से आपने काम किया है, उस लेवल का नॉलेज हम अपने क्लास में ज्वाइन, क्लास में हम पढ़ाते हैं। अगर आप ज्वाइन करना चाहते हैं तो हमारे वेबसाइट का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, आप उस पर क्लिक करके अभी विजिट कीजिए हमारे वेबसाइट sahosoft dot com पर और अपना बैच चूज कीजिए, चेकआउट कीजिए।
और क्लास ज्वाइन कर लीजिए। कल से ही अपना क्लास आप ज्वाइन कर सकते हैं। अगर आप इंक्वायरी करना चाहते हैं तो हमारे ऑफिशियल मोबाइल नंबर्स भी अवेलेबल है वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, या इस वीडियो के स्क्रीन पर भी आपको नीचे में दिख रहा होगा हमारा मोबाइल नंबर। आप तुरंत कॉल कीजिए, इंक्वायरी कीजिए और क्लास ज्वाइन कीजिए।